हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी को मेरा इस यूटीब चुनल में देखे दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही नमजदार होने रहे हैं बहुत ही नया कंटेंट लाएं हम आपके लिए और बहुत ही देखे यूनिक कंटेंट लाएं क्योंकि जो पाइडेल का एकसल जो है तो यह जो है तो पूरा लूज हो चुका है पूरा घंस चुका है इसलिए से हो रहा है किसे हो रहा है देख सकते आप तो इसको करने के लिए हमको करेंगे क्या क्या क्वाद्रफिन को सबसे पहले बाहर लिका लेना है उसके बाद हम दिखाते हैं आपको किसे ठीक करते हैं ऑर जो अक्साजल हो सकते हैं यह नहीं करना है ना लगा ड're Do बहुत दिन से रखा हुआ तैसलिक रोसें तिल आपको देना पड़ा हो अभी भी देने देखिए करोसें तिल दे के हमको खोलना पड़ेगा थोड़ा सा इसको जनका लेंगे ठोक के क्योंकि जनक जाएगा तो खुलने में आसानी होगा कि थोड़ा साम ठोक के ठोक दियें से लिए इतना असानी से खुल गया नहीं तो यह खुलने का बहुत ही दिक्कत होता है क्योंकि क्योंकि चार-पांस अलाट दसल हो जाता तब तक यह नहीं खुलता क्योंकि पड़ेल से टूटने का बहुत ही कम चान्स रहता है कि उतना दिन तक चल जाते थे कि रहना आसानी से खुल गया हमको जदा मेनाद नहीं करना पड़ा थोड़ा सा ठोक लिए इसलिए खुल गया पाटी का काना की नया ही डाल दें तरहें नया डालने वाले हैं कि देख सकते हैं कि आप क्वार्टर फिन के हाल आती है जो भॉक मारा था यह टेडा टेडा चल रहता था इसलिए क्वार्टर पीने सा लाई देख सकते हैं तो कितना यह डालने वाले तो भी और यह कोड़र पिल लाई तो इदके नमा कोड़ने या कवाटर पीन इदके प्रतर प्रतर प्रत मीरा कहुआ तो क्राइब या नहीं इदके विई, मया कहां भुआलआ, पलाई इदके तो, बिल्कोली मेरा नंग जांए हो, כला उन्या riding चुका है और एक चीज़ हम दिखाते हैं आपको कि पहले जो पाइडिल एक्सल था और जो क्रेंक था और इधर जो गियर था उसकितना टेड़ा नजर आ रहा था भी देख सकते हैं कितना सिधा आ रहा है तो इस तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर कर दें थोड़ा सा लाइक कर दें और थोड़ा सा सेयर कर दें वीडियो को जाए हिंद्ट